तो दोस्तों आप सब लोगों को पता ही होगा कि भारत प्रोजेक्ट पचहत्तर आई मतलब नेक्स्ट जनरेशन के डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीनों को लेके जर्मनी के साथ बातचीत कर रहा है और जर्मनी के द्वारा भी भारत के सामने अपने सबमरीनों का प्रस्ताव रखा गया है। और रिपोर्ट के मुताबिक संभावित भारत और जर्मनी के बीच में सबमरीनों को लेके गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट डील हो। और दोस्तों एक तरफ जहां पे इन संभावनाओं का जिक्र किया जा रहा है तो वहीं पे दूसरी तरफ खबरों में दावा किया जा रहा है कि जर्मनी के द्वारा भारत के सामने सबमरीनों को लेके और एक बड़ा ऑफर रख दिया गया। बेसिकली दोस्तों ये जो ऑफर है ये पुराने सबमरीनों का ही है, लेकिन एनलार्ज वर्जन मतलब बड़े आकार के सबमरीनों को लेके है। रिपोर्ट के मुताबिक जर्मनी के कंपनी टिसेनक्रुप मरीन सिस्टम के तरफ से अपने टाइप दो एक चार सबमरीनों के एनलार्ज वर्जनों का ऑफर भारत के सामने करने को लेके अपना तैयारी किया जा रहा है। अब दोस्तों भारत नेक्स्ट जनरेशन के डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीनों के अंतर्गत एक ऐसे सबमरीन चाहता है जिसमें कुछ एडिशनल फीचर हो ताकि इंडियन नेवी के कुछ स्पेशल रिक्वायरमेंटों को पूरा किया जा सके। और दोस्तों इन स्पेशल रिक्वायरमेंटों को देखते हुए जर्मनी के कंपनी टिसेनक्रुप मरीन सिस्टम्स के द्वारा अपने टाइप दो एक चार सबमरीनों का एक रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल भारत के सामने रखने को लेकर तैयारी किया जा रहा है। और रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि इस बार ये जो सबमरीन है ये इंडियन स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट को देखते हुए एनलार्ज करके देने का प्रस्ताव भी रखा जाएगा। और दोस्तों टिसेनक्रुप मरीन सिस्टम की तरफ से ये ऑफर इसलिए रखा जा रहा है ताकि प्रोजेक्ट पचहत्तर आई के अंतर्गत डील हासिल किया जा सके। अब दोस्तों यहाँ पे आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूं कि जो type two one four submarine है ये असल में टाइप टू वन टू सबमरीनों के ही एक अपग्रेडेड और एक्सपोर्ट वेरिएंट है। वहीं पे इससे पहले खबर आया था कि जर्मनी के तरफ से भारत के सामने type two one two C D class के सबमरीनों का प्रस्ताव रखा गया है, जो बेसिकली अब तक के जर्मनी के द्वारा बनाया हुआ सबसे एडवांस तरीन सबमरीन है। और दोस्तों इसमें air independent propulsion system और लिथियम आयन बैटरीज के इस्तेमाल का भी बात कहा जा रहा है। हालांकि अब टाइप टू वन फोर के एनलार्ज वर्जन मतलब करीब करीब दो हज़ार टन के वजन के सबमरीनों का प्रस्ताव रखने का पीछे जो असल मकसद है वो है कलवेरी क्लास के सबमरीनों को हराना और इंडिया के रिक्वायरमेंटों को पूरा करना। बेसिकली दोस्तों भारत अपने प्रोजेक्ट पचहत्तर आई के अंतर्गत एक ऐसा सबमरीन चाहता है जो कि आकार में बड़ा हो और जिसमें एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्शन सिस्टम और लिथियम आयन बैटरीज के साथ वर्टिकल लॉन्चिंग सिस्टम भी हो। और इसके लिए भारत के सामने फिलहाल ऑफर के अंतर्गत जर्मनी के ये सबमरीन के अलावा स्पेन के नेवेंशिया ग्रुप के तरफ से निर्माण किया हुआ एस एट्टी प्लस क्लास के सबमरीन है, जबकि इससे पहले सबसे स्ट्रॉन्ग दावेदार के रूप में साउथ कोरिया के सबमरीनों को ही माना जा रहा था। लेकिन अब रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि साउथ कोरिया के द्वारा इन सबमरीनों के प्रोजेक्ट से अपने आप को विड्रॉल कर लिया गया है। अब दोस्तों यहाँ पे आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि भारत के जो प्रोजेक्ट पचहत्तर आई है या फिर कह दो नेक्स्ट जनरेशन के जो डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीनों के प्रोजेक्ट है ये काफी महत्वपूर्ण है, क्योंकि इंडियन नेवी के जो अंडर वाटर फ्लीट के स्ट्रेंथ है वो लगातार गिरते जा रहा है और ये प्रोजेक्ट अगर तय समय पे पूरा नहीं होता है तो इंडियन नेवी के सबमरीनों के ताकत काफी घट जाएगा।
इन सबमरीनों का इस्तेमाल करके इंडियन नेवी अपने बेड़े के पुराने हो चुके कुछ किलो क्लास के सबमरीनों को जहां पे रिप्लेस करेगा, तो वहीं पे रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत इंडियन नेवी जिस तरीके का Submarine चाहता है उसका वजन कम से कम तीन हजार टन होना चाहिए। वहीं पे जो type two one two C D class के सबमरीनों का ऑफर भारत के सामने जर्मनी की तरफ से रखा गया है उसका अधिकतम वजन करीबन ढाई हजार टन है। हालांकि कुछ रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि अब जो एनलार्ज सबमरीनों का ऑफर भारत के सामने रखा गया है उसका वजन तीन हजार टन से भी अधिक हो जाएगा। और रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि जल्द ही सबमरीनों को लेकर टिसेनक्रुप मरीन सिस्टम्स की तरफ से रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल भी जारी कर दिया जाएगा। अब दोस्तों ऑलरेडी अगर देखा जाए तो लड़ाई फिलहाल प्रोजेक्ट पचहत्तर आई को लेके जर्मनी और स्पेन के बीच में ही चल रहा है, लेकिन वहीं पे दूसरी तरफ फ्रांस की तरफ से भी एक नया एंट्री लेने का प्रयास किया जा रहा है। और आप लोगों को पता ही होगा कि हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से जब फ्रांस का दौरा किया गया था तब भारत और फ्रांस के बीच में तीन कलवेरी क्लास के सबमरीनों को खरीदने को लेकर एक समझौता हुआ था। और दोस्तों उसके बाद खबर यह भी आ रहा है कि इन सबमरीनों को एनलार्ज करके फ्रांस की तरफ से भारत को दिया जाएगा, जिसमें कि एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टम्स और लिथियम आयन बैटरी होगा, जो कि एक तरीके से प्रोजेक्ट पचहत्तर आई के रिक्वायरमेंट को भी पूरा कर सकता है। और दोस्तों अगर रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल स्टेज से पहले फ्रांस के तरफ से ये बड़े आकार के कलवरी क्लास Submarine या फिर कहे तो स्कॉर्पियन एक्सेल सबमरीनों को तैयार कर लिया जाता है तो जर्मनी के लिए एक बहुत बड़ा झटका हो सकता है। और दोस्तों शायद इसी झटके को संभालने के लिए जर्मनी की तरफ से अपने type two one four class सबमरीनों के इनलार्ज वर्जन का ऑफर भारत के सामने करने को लेकर रखा जा रहा है। अब दोस्तों एक तरफ जहां पे सबमरीनों को लेकर बड़ा खबर आ रहा है तो वहीं पे दूसरी तरफ भारत के द्वारा निर्माण किया हुआ long range cruise missile Nirbhay को लेकर भी एक बहुत बड़ा खबर आ रहा है। और रिपोर्ट के मुताबिक ये जो निर्भय मिसाइल है ये आर्म फोर्सेस के तीनों ही विंग मतलब आर्मी, नेवी और एयरफोर्स तीनों ही बेड़े के हिस्सा बनने जा रहा है। अब दोस्तों निर्भय असल में defence research and development organisation के तरफ से डेवलप किए जाने वाले लॉन्ग रेंज के सबसोनिक क्रूज मिसाइल प्रोग्राम है। और दोस्तों इस प्रोग्राम के अंतर्गत एक सफलता तो भारत को काफी लंबे समय पहले मिल चुका है, लेकिन इसमें अभी भी और भी कई सारे सफलता का आवश्यकता है। और आप लोगों के जानकारी के लिए यहाँ पे बता दूं कि साल दो हज़ार बीस में जब भारत और चाइना के बीच में झड़प चल रहा था तब कुछ खबरों में दावा किया गया था कि भारत के द्वारा निर्भय मिसाइलों को डिप्लॉय कर दिया गया है, लेकिन तब यह भी खबर आया था कि इन मिसाइलों में असल में रशियन इंजनों का इस्तेमाल हो रहा है और भारत अपना खुद का एक इंजन को बनाने का प्रयास कर रहा है ताकि मिसाइलों के रेंज को भी बढ़ाया जा सके और मिसाइलों के मामले में भारत आत्मनिर्भर हो सके। हालांकि बाद में खबर आया कि भारत की तरफ से निर्भय मिसाइलों के बेस में long range land attack cruise missile के प्रोग्राम को आगे बढ़ाया जा रहा है और इसके टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेशन मतलब indigenous technology cruise missile programme को भी आगे बढ़ाया गया, जिसका असल मकसद था भारत के खुद के इंजन मतलब स्मॉल टर्बोफैन इंजनों का इस्तेमाल करना। हालांकि दोस्तों इसमें भी भारत को सफलता मिल चुका है, स्मॉल टर्बोफैन इंजन डेवलप्ड हो चुका है और इसके बाद अब खबर आ रहा है कि निर्भय जैसे मिसाइलों को इंडियन आर्म फोर्सेस के तीनों बेड़े में शामिल किया जाएगा। रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि गवर्नमेंट की तरफ से फिलहाल इसे लेकर अपना प्रपोजल भी जारी कर दिया गया है ताकि तीनों बेड़े में मतलब आर्मी, नेवी और एयरफोर्स में ये लॉन्ग रेंज के मतलब हजार किलोमीटर रेंज वाले सबसोनिक क्रूज मिसाइल हो सके।
हालांकि कुछ रिपोर्टों के मुताबिक यह भी दावा किया जा रहा है कि दो साल पहले ही गवर्नमेंट के तरफ से दोनों फोर्सेस के लिए ऐसे सबसोनिक क्रूज मिसाइलों को लेकर अनुमति दिया गया था और अब तीसरा फोर्स के लिए अनुमति दिया गया है। हालांकि इसे लेकर क्लियर जानकारी नहीं दिया गया है कि पहले कौन से दो फोर्स के लिए अनुमति दिया गया था और अब तीसरे कौन से फोर्स के लिए यह अनुमति है। पर दोस्तों निर्भय मिसाइल अगर तीनों बेड़े में शामिल होता है तो ये ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल के बाद दूसरा ऐसा मिसाइल होगा जो तीनों बेड़े में इस्तेमाल हो। अब दोस्तों आप लोगों के मन में यह सवाल हो सकता है कि अगर भारत के पास ब्रह्मोस जैसे मिसाइल है जो कि तीनों बेड़े में इस्तेमाल हो रहा है और ब्रह्मोस मिसाइल के एक्सटेंडेड रेंज वेरिएंटों को भी बनाया जा रहा है जो कि हजार किलोमीटर दूर तक अब टारगेट को निशाना बना सकता है, तो ये हजार किलोमीटर रेंज वाले सबसोनिक क्रूज मिसाइल का क्या जरूरत है? क्यों इतना मेहनत करके ये सबसोनिक क्रूज मिसाइलों का निर्माण किया जा रहा है जो कि ब्रह्मोस मिसाइलों के मुकाबले में ताकत में कमतर है? तो यहाँ पे दोस्तों आपके जानकारी के लिए बता दूं कि जब से रशिया यूक्रेन का लड़ाई शुरू हुआ है तब से इस तरीके के मिसाइलों का जरूरत काफी अधिक बढ़ चुका है, क्योंकि दोस्तों ये जो मिसाइल है ये कॉस्ट एफिशिएंट सोल्यूशन है, मतलब एक तरीके के ऐसे प्रोडक्ट है जो कि कम से कम पैसे में बन जाता है और इन्हीं कारणों के वजह से भारत के द्वारा सबसोनिक मिसाइलों के ऊपर भी फोकस लाया जा रहा है जो कि ब्रह्मोस जैसे क्रूज मिसाइलों के मुकाबले में काफी कम कीमत में बन सकता है और बड़े मात्रा में कम खर्चों में ऐसे मिसाइलों को बनाया जा सकता है जो कि लड़ाई के दरमियान काफी अधिक मदद करेगा। बेसिकली दोस्तों कम इंपॉर्टेंट टारगेटों को निशाना बनाने के लिए अगर भारत की तरफ से ब्रह्मोस जैसे मिसाइलों का इस्तेमाल किया जाता है, इवन जहां पे एयर डिफेंस कवरेज कम हो, ऐसे टारगेटों को निशाना बनाने के लिए अगर ब्रह्मोस का इस्तेमाल किया जाता है तो ये रिसोर्सेज का वेस्टेज होगा। लेकिन यहाँ पे अगर भारत के पास सबसोनिक क्रूज मिसाइल वो भी लॉन्ग रेंज का मिसाइल हुआ तो ये कम इंपॉर्टेंट टारगेट के साथ साथ कम प्रोटेक्टेड टारगेटों को भी निशाना बना सकेगा, वो भी कम पैसे में। और दूसरी तरफ रशिया यूक्रेन के लड़ाई के दरमियान जिस तरीके से सबसोनिक क्रूज मिसाइलों का इस्तेमाल हुआ है उसे देखते हुए भी भारत की तरफ से सबसोनिक क्रूज मिसाइल की तरफ फोकस को बढ़ाया गया। खास करके दोस्तों भारत को लंबे दूरी के मिसाइलों का जरूरत है जो कि एक हजार नहीं बल्कि इससे भी अधिक रेंज तक टारगेटों को निशाना बना सके। हालांकि अब निर्भय मिसाइल हजार किलोमीटर रेंज के मिसाइल के रूप में तैयार है, तो ऐसे में इन मिसाइलों को इंडियन आर्म फोर्सेस के बेड़े में शामिल कर लिया जाए और उसके बाद इन मिसाइलों के बेस पे जो long range land attack cruise missile जैसे प्रोजेक्टों को आगे बढ़ाया जा रहा है और naval antiship cruise missile जैसे प्रोजेक्टों को आगे बढ़ाया जा रहा है उसे भी आगे बढ़ाया जाए, ताकि भारत के पास कई तरीके के ऑल्टरनेटिव मिसाइल हो और लड़ाई के दरमियान किसी भी समय रिसोर्सेज का कमी ना हो। और दोस्तों निर्भय मिसाइलों को अगर देखा जाए तो ये जो मिसाइल है ये एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एस्टेब्लिशमेंट के तरफ से डिजाइन किया गया और उसका मैन्युफैक्चरर है भारत डायनामिक लिमिटेड। फिलहाल रिपोर्ट के मुताबिक इन मिसाइलों का वजन करीबन डेढ़ हजार किलोग्राम है और इसका लंबाई करीबन छह मीटर मतलब बीस फीट और डायमीटर zero point five two metre मतलब वन पॉइंट सेवन फीट है। इसका विंग स्पैन करीबन टू पॉइंट सेवन मीटर मतलब एट पॉइंट नाइन फीट है और ये दो सौ से तीन सौ किलोग्राम के ओवरहेड को कैरी करता है। मतलब दोस्तों ये जो ब्रह्मोस मिसाइल है उसके मुकाबले में करीबन आधा वजन का है और वॉरहेड लगभग लगभग सेम कैरी करता है। वहीं पे दोस्तों ये जो मिसाइल है ये असल में दो स्टेज में इंजनों का इस्तेमाल करता है, जिनमें पहले स्टेज में टर्बोजेट इंजन है जबकि बाद में टर्बोफैन इंजन का इस्तेमाल करता है। प्रोपेलेंट के रूप में टर्बोजेट इंजन में मतलब फर्स्ट स्टेज में सॉलिड फ्यूल का इस्तेमाल होता है और दूसरे स्टेज में मतलब टर्बोफैन इंजन में लिक्विड फ्यूल का इस्तेमाल होता है। रिपोर्ट के मुताबिक ये डेढ़ हजार किलोमीटर दूर तक टारगेटों को निशाना बना सकता है, लेकिन फिलहाल इसके हजार किलोमीटर रेंज वाले मिसाइलों को ही रशियन इंजनों के साथ बेड़े में शामिल किया गया है। यहाँ पे दोस्तों आपके जानकारी के लिए बता दूं कि ये जो मिसाइल है ये पचास मीटर के ऊंचाई से लेकर चार किलोमीटर के ऊंचाई तक आसानी से उड़ान भर सकता है और इसका रफ्तार जीरो पॉइंट नाइन मार्क है, मतलब ध्वनि के रफ्तार से थोड़ा ही कम है। गाइडेंस सिस्टम के लिए इसमें मिड कोर्स में ring laser, gyro, internal navigation system और M E M S gyroscope इस्तेमाल किया गया है, जबकि इसके अलावा जी पी एस और भारत के नाविक सैटेलाइट गाइडेंस सिस्टम भी इसमें है और टर्मिनल फेज के लिए इसमें active radar homing, electro optical imaging और इंफ्रारेड का इस्तेमाल किया गया है। दोस्तों ये लैंड बेस्ड मोबाइल प्लेटफॉर्म से भी दागा जा सकता है और नेवी के शिप से भी दागा जा सकता है और इसे एयरक्राफ्टों से भी दागा जा सकता है। और दोस्तों वजन में हल्का होने के कारण भारत के लगभग सभी तरीके के एयरक्राफ्टों के द्वारा निर्भय मिसाइलों को कैरी किया जा सकेगा। और दोस्तों जो ब्रह्मोस एन जी में रेंज का डिमेरिट है वो इन मिसाइलों के द्वारा पूरा किया जा सकेगा। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि निर्भय मिसाइलों को तीनों बेड़े में शामिल करने का जो इरादा है ये भारत को सच में फायदा देगा या फिर भारत के लिए नुकसानदायक होगा? कमेंट करके अपनी राय अवश्य दीजिए। दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।